जय हिंदी, जय नागरी। जय हिंदी, जय नागरी इस यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम रस सिद्धांत के अगले पड़ाव की ओर जाते हैं। अब तक हमने रस का स्वरूप और रस के अवयव इस भाग को पूर्ण किया था। आज हम रस के प्रकारों की ओर जाएँगे। रस के भेद अथवा Ras ke Prakar। प्रेरक कारणों के कारण मानव के मन में जो प्रतिक्रियाएँ होती हैं उन्हें भाव कहते हैं। इन भावों को स्थायित्व और अस्थायित्व के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। इनमें से स्थायी भावों का रूपांतरण रसों में होता है। रसों की संख्या स्थायी भावों पर निर्भर है। आचार्य भरत मुनि ने अपने ग्रंथ नाट्यशास्त्र में आठ स्थायी भाव और आठ रस माने हैं। श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, विभत्साद्भुत संज्ञो चेत्यष्टौ नाट्ये रसः स्मृतः। अर्थात श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, विभत्स, अद्भुत, ये आठ रस नाटक में होते हैं। किंतु नाट्यशास्त्र पर अभिनव भारती नामक टीका लिखने वाले आचार्य अभिनवगुप्त ने एक पाठ भेद के आधार पर नौवां रस शांत रस भी जोड़ा है। आचार्य रुद्रट ने प्रेयस, तो आचार्य भोजराज ने उदात्त और उद्धत को भी रस रूप में स्वीकार किया है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध और वाटवे जी ने वात्सल्य को रस रूप में स्वीकार किया है। पोतदार एवं चाफेकर ने भक्ति, शुक्ल जी ने प्रकृति, बाबू गुलाब राय एवं शिवराम महादेव परांजपे जोग आदि ने देशभक्ति, जावड़ेकर ने कांति, भिड़े ने प्रक्षोभ तो कुछ लोगों ने इतिहास रस की अवधारणा रखी है। किंतु सर्वोत्तम सम्मति से नौ ही रस स्वीकार किए गए हैं, जिनमें बाद में वात्सल्य और भक्ति रस जोड़कर रसों की संख्या ग्यारह स्वीकार की गई है। पहला रस है श्रृंगार, जिसका स्थायी भाव रति है। दूसरा है हास्य रस, जिसका स्थायी भाव हास है। तीसरा रस है करुण, जिसका स्थायी भाव शोक है। चौथा रौद्र रस है, जिसका स्थायी भाव क्रोध है।
पांचवा वीर रस है, जिसका स्थायी भाव उत्साह है। छठा भयानक रस है, जिसका स्थायी भाव भय है। सातवां विभत्स रस है, जिसका स्थायी भाव जुगुप्सा। तो आठवां रस अद्भुत है, जिसका स्थायी भाव विस्मय है। एवं नौवां रस शांत है, जिसका स्थायी भाव निर्वेद है। जैसा कि हमने पहले कहा था कि बाद में इसमें दो और रस जोड़ दिए गए हैं। वात्सल्य रस, जिसका स्थायी भाव संतान स्नेह है, और ग्यारहवा भक्ति रस, जिसका स्थायी भाव उपासना है। अब इस तालिका को अगर हम देखें तो भारतीय परंपरा के अनुसार देखिए, प्रत्येक अवधारणा में हम ईश्वर या देवताओं की परिगणना करते हैं। अतः हम एक एक क्रम से इन पहले जो आठ रस माने हैं, उनके स्थायी भाव, उसके वर्ण और उसके देवता की ओर संक्षेप में रुख करेंगे। पहला रस है श्रृंगार रस, जिसका स्थायी भाव रति है, जिसका रंग या वर्ण श्याम और देवता विष्णु है। दूसरा रस है हास्य रस, जिसका स्थायी भाव हास है, इसका रंग श्वेत एवं इसके देवता प्रमथ अथवा कामदेव हैं। तीसरा रस है करुण, जिसका स्थायी भाव शोक है और जिसका कपोत रंग है एवं इसके देवता यम है। चौथा रस है रौद्र रस, जिसका स्थायी भाव क्रोध है, जिसका वर्ण या रंग रक्त लाल है और जिसके देवता रुद्र हैं। पांचवा रस है वीर रस, जिसका स्थायी भाव उत्साह एवं इसका रंग गौर है। इसके देवता महेंद्र अथवा इंद्र हैं, देव, देवाधिपति इंद्र। छठा रस है भयानक, जिसका स्थायी भाव भय है, जिसका रंग कृष्ण या काला है और काल इसके देवता है। विभत्स रस सातवां है, जिसका स्थायी भाव जुगुप्सा है या घृणा है। वर्ण या वर्ण या रंग इसका नील है और इसके देवता महाकाल हैं। तथा आठवां रस अद्भुत रस है, जिसका स्थायी भाव विस्मय, जिसका रंग पीत पीला और देवता ब्रह्म है।
अब हम एक एक करके इन ग्यारह रसों पर विचार करेंगे। पहला रस श्रृंगार रस है। नायक और नायिका के मन में संस्कार रूप में स्थित रति या प्रेम जब रस की अवस्था को पहुंचकर आस्वादन योग्य हो जाता है तो वह श्रृंगार रस कहलाता है। श्रृंगार रस को रसराज या रसपति भी कहा जाता है। श्रृंगार रस के दो भेद होते हैं, संयोग श्रृंगार एवं वियोग श्रृंगार। संयोग श्रृंगार को हम विशेष देखेंगे। संयोग श्रृंगार को ही संभोग श्रृंगार भी कहा जाता है। यह संयोग श्रृंगार रस अथवा संभोग श्रृंगार रस क्या होता है, विशेष देखेंगे। संयोग काल में नायक और नायिका की पारस्परिक रति को संयोग श्रृंगार कहा जाता है। इसमें संयोग का अर्थ है सुख की प्राप्ति करना। संयोग श्रृंगार के रस के अवयव स्थायी भाव रति, आश्रय नायक अथवा नायिका, आलंबन नायक के लिए नायिका अथवा नायिका के लिए नायक, आलंबन विभाव नायक अथवा नायिका की चेष्टाएँ, उद्दीपन विभाव आलंबन का सौंदर्य, प्रकृति, रमणीक उद्यान, वसंत ऋतु, चांदनी, भ्रमर गूंजन, पक्षियों का कुंजन आदि। अनुभाव, अवलोकन, स्पर्श, आलिंगन, कटाक्ष, आश्रु इत्यादि। संचारी भाव, हर्ष, जड़ता, निर्वेद, अभिलाषा, चपलता, आशा, स्मृति, रुदन, आवेग, उन्माद आदि। उदाहरण, दुलह श्री रघुनाथ बने, दुल्ही सिय सुंदर मंदिर माही, गावत गीत सबै मिली सुंदरी, वेद जुआ जुरी विप्र पढ़ाही, राम को रूप निहारत जानकी, कंकण के नग की पर छाई, याते सभे भूली गए कर टेकी तही, एक पल टारत नाही। दुलह श्री रघुनाथ बने दुलही सिय सुंदर मंदिर माही, गावती गीत सब मिली सुंदरी, वेद जुआ जुरी विप्र पढ़ाही, राम को रूप निहारत जानकी, कंकण के नग की पर छाही, याते सबे भूली गई कर टेकी पल टारत नहीं। अब इसमें देखिए, रस संयोग श्रृंगार है जिसका स्थायी भाव रति है, आश्रय सीता है, आलंबन राम है, आलंबन विभाव राम का सौंदर्य है, उद्दीपन विभाव नग में पड़ने वाले राम का प्रतिबिंब, अनुभाव राम के प्रतिबिंब को देखना, हाथ टेकना, संचारी भाव हर्ष जड़ता। इसके उपरांत हम वियोग अथवा विप्रलंब श्रृंगार को देखने का प्रयास करेंगे। एक दूसरे के प्रेम में अनुरक्त नायक एवं नायिका के मिलन का अभाव वियोग श्रृंगार रस अथवा विप्रलंग, विप्रलंब श्रृंगार रस होता है। वियोग श्रृंगार का उदाहरण, निसिदिन बरसत नयन हमारे, सदा रहती पावस ऋतु हम पे, जब ते श्याम सिधारे। अज अंजन थिरन रहत अखियन में, कर कपोल भये कारे, कंचुकी पट सुखत नहीं कबहू, उर बिच पनहत पनारे, बहत पनारे, आँसू सलिल भये पग थाके, बहे जात सिर तारे। सूरदास अब डूबत है ब्रज काहे न लेत उबारे। इस, इसमें गोपियों के दुख का, वियोग का वर्णन किया गया है। वे कह रहे हैं कि निस्दिन बरसत नयन हमारे, रात दिन हमारी आँखों से आँसू बहते हैं। सदा रहती पावस ऋतु हम पे जब ते श्याम सिधारे। जब से श्री कृष्ण हमारे यहाँ से निकल गए हैं, मथुरा चले गए हैं, तब से हमारे आँखों से बह रहे पानी के कारण सदैव पावस ऋतु, श्रावण ऋतु ही, श्रावण महीना ही चल रहा है। अंजन थिरन रहत अखियन में, आँखों में काजल स्थिर नहीं रहता, वह आंसुओं के द्वारा बह जाता है और कपोल मतलब गाल काले बन जाते हैं। कंचुकी पट सुखत नहीं कबहूँ, कंचुकी का कपड़ा जो है, चोली का कपड़ा, वो कभी सूखता ही नहीं क्योंकि हमेशा आँसू बहते हैं। उर बिच बहत पनारे, ऐसा लगता है कि हृदय आँखों से हृदय तक पनाली बन करके आँसू बह रहे हैं, परनाला बन करके आँसू बह रहे हैं। आँसू सलिल भये पग थाके, आँसू पानी हो गए हैं जैसे और पैर थक गए हैं। बहे जात सिर तारे, ऐसा लग रहा है कि बिना पैरों के वो तैरते जा रहे हैं। अब सूरदास ये कह रहे हैं कि अब डूबत है ब्रज, इन आंसुओं के बाढ़ में सारा ब्रज डूब रहा है, काहे न लेत उबारे, तुम इन इसको उबारते क्यों नहीं, बचाते क्यों नहीं। इस प्रकार से यहाँ वियोग वर्णन किया गया है। अर्थात यह विप्रलंब श्रृंगार रस का वर्णन अभी हमने देखा। अब हम देखेंगे विप्रलंब श्रृंगार या वियोग श्रृंगार के प्रकार या भेद क्या होते हैं। आचार्य भोजराज और विश्वनाथ ने वियोग श्रृंगार के निम्न भेद माने हैं: पूर्वराग, मान, प्रवास और करुण। आचार्य मम्मट और जगन्नाथ ने वियोग श्रृंगार रस के ये भेद माने हैं, अभिलाष हेतुक, विरह हेतुक, ईर्षा हेतुक, प्रवास हेतुक और शाप हेतुक। अब इसमें से हम पूर्व राग वियोग श्रृंगार को देखेंगे। मिलन अथवा समागम से पूर्व हृदय में जो अनुराग का आविर्भाव होता है, उसे पूर्व राग या पूर्वानुराग कहा जाता है। इसके चार मार्ग या विधियाँ हैं। प्रत्यक्ष दर्शन, चित्र दर्शन, श्रवण दर्शन या स्वप्न दर्शन और चौथा स्वप्न दर्शन। आचार्य विश्वनाथ ने पूर्वानुराग के तीन भेद बताए हैं। नीली राग, जो बाहरी चमक दमक तो अधिक न दिखाए, किंतु हृदय से कभी दूर न हो। दूसरा है कुसुम्भ राग, जो शोभित अधिक किंतु जाता रहे। तीसरा मंजिष्ठ राग, जो शोभित भी हो और साथ ही कभी नष्ट भी न हो। मान वियोग श्रृंगार, ये दूसरा वियोग श्रृंगार का प्रकार है, जिसमें प्रियापराध जनित कोप को मान कहते हैं। इसके भी दो भेद होते हैं, प्रणयमान और दूसरा ईर्षामान। प्रणयमान वियोग श्रृंगार रस और ईर्षामान वियोग श्रृंगार रस। अब प्रणयमान को विस्तार से देखेंगे। प्रणयमान वियोग श्रृंगार रस में दोनों के हृदय में भरपूर प्रेम होने पर भी जब प्रिय प्रिया एक दूसरे से कुपित हो, तब प्रणयमान होता है। इसका समाधान यह कहकर दिया जाता है कि प्रेम की गति कुटिल होती है, यद्यपि मनोवैज्ञानिक दृष्टि से ऐसा मान नायक नायिका पारस्परिक अनुराग की पुष्टि हेतु करते हैं, अनुनय विनय से यह मान अधिक समय तक नहीं ठहर सकता। दूसरा है ईर्ष्यामान। ईर्ष्यामान वियोग श्रृंगार रस पति की अन्य नारी में आसक्ति देखने, अनुमान करने या किसी से सुन लेने पर स्त्रियों द्वारा किया गया मान ईर्ष्यामान कहलाता है। निवृत्ति के अनुसार ईर्ष्यामान के भी तीन भेद होते हैं, लघु ईर्ष्यामान, मध्यम ईर्ष्यामान और गुरु ईर्ष्यामान। तीसरा प्रकार है प्रवास वियोग श्रृंगार रस। नायक नायिका में से एक का परदेश में होना प्रवास कहलाता है। प्रवास वियोग में नायिका के शरीर और वस्त्र में मलिनता, सिर में एक साधारण वेणी एवं निश्वास, उच्छ्वास, रोदन, भूमिपतन इत्यादि अनुभाव होते हैं। यह प्रवास तीन कारणों से हो सकता है। एक, कार्यवश, किसी कार्य को करने हेतु नायक परदेश गया हो। शापवश, किसी के शाप के कारण नायक परदेश गया हो, जैसे कालिदास रचित मेघदूत का कुबेर द्वारा शापित यक्ष। और चौथा तीसरा भयवश, किसी भय के कारण नायक परदेश चला गया हो। चौथा वियोग श्रृंगार रस का चौथा प्रकार है करुण वियोग श्रृंगार रस। नायक नायिका में से एक के मर जाने पर दूसरा जो दुखी होता है उसे करुण वियोग श्रृंगार रस कहते हैं। लेकिन वियोग श्रृंगार तभी ये माना जाएगा जब परलोकगत व्यक्ति के इसी देह से पुनः मिलने की आशा बनी रहे। जैसे सत्यवान सावित्री की कथा में सत्यवान के मरने के बाद भी उसके पुनर्जीवित होने की संभावना है। यदि प्रिय मिलन की आशा सर्वथा नष्ट हो जाए तो वहाँ स्थायी भाव शोक होगा, रति नहीं, अर्थात वह श्रृंगार रस न होकर के करुण रस ही रहेगा। जैसे इंदुमती के मर जाने के बाद अज का या कामदेव के भस्म हो जाने पर रति का शोक पूर्ण विलाप करुण रस में परिणत होगा, न कि करुण वियोग श्रृंगार रस में परिणत होगा। अब इस मानचित्र के द्वारा हम श्रृंगार रस के अलग अलग प्रकारों को आपके सम्मुख देखने का प्रयास करेंगे। इनमें से ये जो भाग है, वह आचार्य मम्मट और पंडित राज जगन्नाथ के वक्तव्य के आधार पर है और ये जो भाग है, ये आचार्य भोजराज और विश्वनाथ के आधार पर है। श्रृंगार रस के भेद। श्रृंगार रस, पहला भेद संयोग अथवा संभोग श्रृंगार, दूसरा है वियोग श्रृंगार अथवा विप्रलंब श्रृंगार। संयोग श्रृंगार का कोई उपभेद नहीं है, परंतु वियोग श्रृंगार के अनेक उपभेद हैं, जिनमें से पहला यहाँ है, दिखाई देता है, देखिए पूर्व राग पूर्व राग के भी तीन भेद यहाँ दिखाए गए हैं, नीली राग, कुसुम्भ राग और मंजिष्ठा राग। और पूर्व राग की जो स्थितियाँ हैं दर्शन की, प्रत्यक्ष दर्शन, प्रिय दर्शन, श्रवण दर्शन, यानी प्रत्यक्ष दर्शन, चित्र दर्शन, श्रवण दर्शन और स्वप्न दर्शन। इसके उपरांत आता है दूसरा भाग, वह है मान मान श्रृंगार। मान श्रृंगार की दो अवस्थाएँ हैं, प्रणयमान, ईर्षामान, और इसमें भी मान के अन्य तीन भेद होते हैं, लघुमान, मध्यम मान और गुरुमान। श्रृंगार, वियोग श्रृंगार रस का तीसरा भेद होता है प्रवास। इसमें भी तीन भेद होते हैं। आ, कार्यवश, शापवश और भयवश। और तीसरा होता है करुण विप्रलंब श्रृंगार रस, चौथा भाग। यानी देखिए कि विप्रलंब श्रृंगार या वियोग श्रृंगार में पूर्वराग, मान, प्रवास और करुण ये चार उप रस यहाँ दिखाई देते हैं। ये हुआ आचार्य भोजराज और विश्वनाथ के मतानुसार। आचार्य मम्मट और पंडित राज जगन्नाथ के मतानुसार हम अब अध्ययन करेंगे। देखिए, यहाँ आचार्य मम्मट और जगन्नाथ ने श्रृंगार रस के क्या भेद किए हैं। श्रृंगार रस का पहला भेद वही संयोग श्रृंगार अथवा संभोग श्रृंगार, दूसरा वियोग श्रृंगार रस अथवा विप्रलंब श्रृंगार रस। और इसके अंतर्गत आचार्य मम्मट और पंडित राज जगन्नाथ ने कहा है कि इसके चार पाँच अलग अलग भेद होते हैं। अभिलाष हेतुक, विरह हेतुक, ईर्षा हेतुक, प्रवास हेतुक और शाप हेतुक। तो इस प्रकार से हमने श्रृंग श्रृंगार रस के सारे भेद आपके सम्मुख खोलकर रख दिए हैं। इसके उपरांत हम आगे चलते हैं। हास्य रस। रस के प्रकारों में दूसरा महत्वपूर्ण रस है हास्य रस। विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के सहयोग से उद्भुत हास नामक स्थायी भाव को हास्य रस कहते हैं। इसके रसायव निम्न प्रकार है। स्थायी भाव हास, आश्रय जिसमें हास्य भाव पैदा हो, आलंबन विभाव विकृत रूप, आकार, वेशभूषा, विचित्र अनर्गल वचन, विलक्षण चेष्टा आदि, उद्दीपन विभाव, विचित्र अंग भंगिमाओं भंगिमाएँ, क्रियाकलाप आदि, अनुभाव, आँखों और मुख का विकसित हो जाना और खिलखिलाना आदि, संचारी भाव, चपलता, हर्ष, गर्व आदि। हास्य रस का उदाहरण। विंध्य के वासी उदासी तपोव्रत धारी महा बिनु नारी सुख दुखारे। विंध्य के वासी उदासी तपोव्रत धारी महा बिनु नारी दुखारे। गौतम तीय तरी तुलसी सो कथा सुनी मैं मुनि वृंद सुखारे। वह शिला सब चंद्रमुखी पर से पद मंजुल कंज तिहारे। कीन्ही भली रघुनायक जो करुणा करी कानन को पगुधारे। इसका अर्थ इस प्रकार है कि जब राम अरण्य में वनवास में आए थे तो आप सबको पता है कि एक कथा के अनुसार राम के पदस्पर्श से जब विश्वामित्र राम और लक्ष्मण को यज्ञ रक्षा के लिए ले गए थे तो वहीं राम के पदस्पर्श से एक शिला स्त्री रूप में रूपांतरित हो चुकी थी। इस कथा का यहाँ उल्लेख किया गया है। तो ये विंध्याचल के जितने भी तपोव्रतधारी ऐसे उदासी हैं, उन, उनको कोई पत्नी नहीं है, इसलिए वे दुखी हैं। गौतम की स्त्री हम्म, गौतम ऋषि की स्त्री की कथा सुन करके वे सारे मुनिवृंद सुखी हो गए हैं। ऐसा लगता है कि श्री रामचंद्र जी के पदस्पर्श से सारी शिलाएँ चंद्रमुखी हो जाएँगी और उनके पदस्पर्श से वह उनके शरीर अत्यंत मंजुल कंज की तरह अर्थात कमल की तरह आएँगे, होंगे। किन्हीं भली रघुनाथ जू करुणा करी कानन को पगुधारे, अर्थात रघुनाथ जी ने, रघुनायक जी ने यह बहुत भला काम किया है जो वे इस कानन अर्थात वन में आए हैं, पग पधारे हैं। हास्य के रस के भेदोपभेद भी हैं। आचार्य भरतमुनि ने हास्य के दो मूल भेद स्वीकार किए हैं, आत्मस्थ और परस्थ। आत्मस्थ हास्य अथवा स्वगत हास्य भी इसे कहा जाता है, जहाँ विदूषक या पात्र स्वयं हंसता है। आचार्य अभिनव गुप्त के अनुसार आत्मस्थ का अर्थ ऐसा हास्य जो स्वयं दर्शकों के चित्त में उद्भुत होता है, अर्थात स्वगत हास्य। डॉक्टर राघवन ने इसका अर्थ दूसरों के साथ हंसना माना है। आत्मस्थ हास्य के भी पुनः तीन भेद हो जाते हैं, उत्तम प्रकृति, मध्यम प्रकृति और अधम प्रकृति। उत्तम प्रकृति हास्य, मध्यम प्रकृति हास्य और अधम प्रकृति हास्य। उत्तम के भी पुनः दो भेद हो जाते हैं, स्मित और हसित, मध्यम के विहसित और उपहसित तथा अधम के अपहसित अतिहासित। परस्थ हास्य या संक्रांत हास्य जहाँ वह दूसरों को हंसाता है। आचार्य अभिनवगुप्त के अनुसार परस्थ का अर्थ है वह हास्य जो दूसरों को हँसते देख करके उत्पन्न हो जाता है, अर्थात अन्यत्र संक्रांत हास्य। डॉक्टर राघवन ने इसका अर्थ दूसरों पर हंसना माना है।
परस्थ हास्य के पुनः तीन उपभेद हो जाते हैं, उत्तम प्रकृति, मध्यम प्रकृति और अधम प्रकृति। उत्तम के पुनः दो भेद होते हैं, स्मित और हसित, मध्यम के विहसित, उपहसित तथा अधम के अपहसित और अतिहसित। तो इसी बात को हमने इस चित्र के माध्यम से आपके सम्मुख रखने का प्रयास किया है। ध्यान दें, हास्य रस के जो दो प्रकार हैं, यहाँ आत्मस्थ हास्य, यहाँ आप देख रहे हैं आत्मस्थ अथवा स्वगत हास्य, और दूसरा परस्थ अथवा संक्रांत हास्य। इसमें भी पुनः प्रकार बताए गए हैं, उत्तम प्रकृति, मध्यम प्रकृति और अधम प्रकृति। और उत्तम प्रकृति के भी स्मित और हसित, मध्यम प्रकृति विहसित, उपहसित, अधम प्रकृति के अपहसित और अतिहासित। उसी प्रकार से परस्थ या संक्रांत हास्य रस के भी तीन भेद होते हैं, उत्तम प्रकृति, मध्यम प्रकृति और अधम प्रकृति। पुनः उत्तम प्रकृति के स्मित और हसित इसी जैसे, हम्म, इसमें भी वही शब्द प्रयुक्त हो रहे हैं। स्मित और हसित उत्तम प्रकृति, मध्यम प्रकृति विहसित, उपहसित और अधम प्रकृति अपहसित और अतिहसित। इसके उपरांत तीसरा रस आता है करुण रस। प्रिय व्यक्ति या मनचाही वस्तु के नष्ट होने या उसका कोई अनिष्ट होने पर हृदय शोक से भर जाए तब करुण रस की निष्पत्ति होती है। विभाव, अनुभाव तथा संचारी भावों के संयोग सहयोग से उद्भुत शोक नामक स्थायी भाव को ही करुण रस कहते हैं। इसके रसावयव निम्न प्रकार हैं। स्थायी भाव शोक है, आलंबन जिसके मन में दुख निर्माण होता है वह, आलंबन विभाव विनष्ट प्रिय व्यक्ति या विनष्ट ऐश्वर्य या हानि, उद्दीपन विभाव दुखपूर्ण अस्तव्यस्त दशा का वर्णन अथवा श्रवण, अनुभाव रुदन रोना, वैवर्ण्य रंग उड़ जाना चेहरे का, विलाप रोना, भाग्य या दैव को कोसना, शरीर शिथिल हो जाना और संचारी भावों में ग्लानि, विषाद, स्मृति, व्याधि, निर्वेद, मरण आदि। इसका उदाहरण, अभी तो मुकुट बांधा था माथ, हुए कल ही हल्दी के हाथ, खुले भी न थे लाज के बोल, खिले थे चुंबन शून्य कपोल, हाय रुक गया यही संसार, बना सिंदूर अनल अंगार, वातहत लतिका यह सुकुमार, पड़ी है छिन्नाधार।
करुण रस और वियोग श्रृंगार रस के बाह्य स्वरूप में अत्यधिक साम्य है, परंतु दोनों में महत्वपूर्ण अंतर यह है कि वियोग श्रृंगार सुखात्मक है, परंतु करुण रस सर्वथा दुखात्मक है। वियोग श्रृंगार में सापेक्ष भाव होता है, परंतु करुण रस में निरपेक्ष भाव होता है। वियोग श्रृंगार के, वियोग श्रृंगार में प्रिय के मिलने की आशा बनी रहती है, जबकि करुण रस में वह बिल्कुल नहीं रहती। करुण रस के भेद उपभेद। आचार्य भरत मुनि ने करुण रस के तीन भेद माने हैं। धर्मोपघातज, धर्महानि के कारण, अर्थोद्भव, अर्थ अर्थापचोद्भव अर्थात अर्थहानि, शोककृत मृत्यु के द्वारा। महर्षि व्यास ने एक अन्य भेद चित्तग्लानिजन्य माना है। भानुदत्त ने केवल स्वनिष्ठ और परनिष्ठ ये दो ही भेद स्वीकार किए हैं। करुण रस अत्यंत प्रभावशाली है। इसमें सभी को द्रवित करने की शक्ति होती है। आचार्य भोजराज ने श्रृंगार को एकमात्र रस के रूप में स्वीकार किया। ठीक उसी प्रकार महाकवि भवभूति ने, जिन्होंने उत्तर रामचरितम नाम का नाटक लिखा है, उन्होंने करुण रस को ही एकमात्र रस के रूप में स्वीकार किया है। भवभूति लिखते हैं, एक ही करुण रस निमित्त भेद से विभिन्न रूप धारण करता है, जिस प्रकार आवर्त, बुदबुद और तरंग का रूप धारण करने पर भी जल अंततः जल ही रहता है। एको रसो करुणमेव निमित्त भेदात। इस प्रकार से आचार्य भवभूति ने ए, एक ही करुण रस माना है। करुण रस में चित्त द्रवित होकर समुद्रवत हो जाता है, जिसमें अन्य रस तरंग और बुदबुद के समान है। भारतीय साहित्य का आद्य काव्य श्रीमद् वाल्मीकि रामायण करुण रस का महाकाव्य है। एक शिकारी बहेलिये द्वारा क्रौंच पक्षी पर बाण चलने से उसकी मृत्यु पर शोकग्रस्त क्रौंच पक्षिणी को देख करके महर्षि वाल्मीकि के मन में काव्य रचना की प्रेरणा हुई और शोक श्लोकत्व में परिवर्तित हुआ। पाश्चात्य विद्वानों ने भी करुण रस की महत्ता स्वीकार की है। करुण रस में निमग्न होने पर हमारी सारी मनोवृत्तियाँ स्वच्छ और निर्मल हो जाती हैं। अंतःकरण को द्रवीभूत करके मनोविकारों को धो देने की विशेषता इसमें विद्यमान है। ट्रेजेडी की मनोविकारों को परिष्कृत करने की बात को कैथेरसिस या विरेचन और भाव परिष्कार माने जाते हैं। अतः करुण रस का प्रभाव और सर्वव्यापकता सर्वत्र विद्यमान है।
चौथा रस है वीर रस। विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के सहयोग से उद्भुत उत्साह नामक स्थायी भाव को वीर रस कहते हैं। वीर रस प्रधान रसों में से एक रस है। उत्साह का संबंध युयुत्सु युद्ध करने की इच्छा से माना जाता है। किसी शत्रु की ललकार, धर्म की अधोगति, दीन दुर्बलों पर अन्याय, अत्याचार आदि वार्ता बातों को देख करके उनके निवारणार्थ मन में पुरुषार्थ दिखाने का जो उत्साह उत्पन्न होता है, उसे वीर रस कहते हैं। वीर रस का स्थायी भाव उत्साह है। आश्रय जिसमें उत्साह उत्पन्न हो वह वीर। आलंबन शत्रु, आलंबन विभाव शत्रु उद्दीपन विभाव शत्रु की चेष्टाएँ, युद्ध का वातावरण, रणवाद्य की ध्वनि आदि, अनुभाव, आँखों का लाल होना, भुजाओं का फड़कना, अंगों का संचालन, सैन्य को प्रेरित करना आदि। अनुभाव आँखों का लाल होना, भुजाओं का फड़कना, अंगों का संचालन, सैन्य को प्रेरित करना आदि, संचारी भाव। वितर्क, स्मृति, रोमांच, ईर्षा, गर्व, उग्रता, औत्सुक्य, असूया, मति आदि। वीर रस के भेद उपभेद भी अनेक हैं। आचार्य भरत मुनि ने जो भेद माने हैं वे हैं, पहला है दानवीर, दूसरा धर्मवीर, तीसरा युद्धवीर। बाद में आचार्य धनंजय ने दयावीर यह नया प्रकार जोड़ दिया और बाद में पंडितराज जगन्नाथ ने सत्यवीर और पांडित्यवीर इस प्रकार के दो अन्य रस जोड़ दिए हैं। कुल मिलाकर के दानवीर, धर्मवीर, युद्धवीर, दयावीर, सत्यवीर और पांडित्यवीर ये वीर रस के चार उपभेद होते हैं। एक उदाहरण यहाँ हम आपके सम्मुख प्रस्तुत कर रहे हैं जो युद्धवीर का है। सौमित्रि से घन नाद का रव अल्प भी न सहा गया, निज शत्रु को देखे बिना उनसे तनिक न रहा गया। रघुवीर से आदेश ले युद्धार्थ वे सजने लगे, रणवाद्य सब निर्घोष करके धूम से बजने लगे। सौमित्री अर्थात लक्ष्मण, सौमित्रा के पुत्र लक्ष्मण। घनवनाद, घननाद मतलब मेघनाद। मेघनाद जो बार बार चिल्ला रहा था, वह वह स्वर लक्ष्मण से अब सहन नहीं हुआ। उन्होंने अपने शत्रु को देखने के लिए वे उत्साहित हो गए।
क्योंकि अब बिल्कुल वे रह नहीं पा रहे हैं, इसलिए उन्होंने अपने बड़े भ्राता रघुवीर से, मर्यादा पुरुषोत्तम रामचंद्र जी से आदेश लेकर युद्ध के लिए वो सजने लगे हैं और रणवाद्य जितने भी होते हैं, शंख होते हैं, भेरियाँ होती हैं, ढोल होते हैं, उन वे निर्घोष फिर से ये बजने लगे। इस प्रकार से यहाँ युद्ध वीर रस का एक उदाहरण हमने प्रस्तुत किया है। अगला है पांचवा रौद्र रस। विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के सहयोग से उद्भुत क्रोध नामक स्थायी भाव को रौद्र रस कहते हैं। इसका स्थायी भाव क्रोध है, आश्रय इसमें क्रोध उत्पन्न हो वह व्यक्ति आलंबन विभाव, शत्रु, धृष्ट व्यक्ति, दुराचारी, देशद्रोही व्यक्ति, उद्दीपन विभाव, अपमान और निंदा से भरे वचन, गालियाँ देना आदि। अनुभाव, आँखें लाल होना, भौहें तन जाना, होंठ चबाना, दांत पीसना, गर्जना करना, शस्त्र उठाना, प्रहार करना आदि। संचारी भावों में आवेग, कंप, स्वेद, गर्व, अमर्ष, उग्रता, चपलता, क्रूरता, स्मृति, मद आदि हैं। वीर रस और रौद्र रस वैसे तो एक समान लगते हैं, परंतु दोनों में पर्याप्त अंतर है। वीर रस में विवेक होता है तो रौद्र रस में अविवेक होता है। रौद्र रस के भेद उपभेद। आचार्य भरत मुनि ने रौद्र रस के तीन भेद माने हैं। एक आंगिक अर्थात क्रियात्मक, दूसरा वेशात्मक और तीसरा वचनात्मक। रौद्र रस का उदाहरण। श्री कृष्ण के वचन सुन अर्जुन क्षोभ में जलने लगे। लवशील अपना भूल कर करताल युगल मलने लगे। संसार देखे अब हमारे शत्रु रण में मृत पड़े। करते हुए यह घोषणा हो गए उठ खड़े। तो यहाँ देखिए, श्री कृष्ण ने अर्जुन से जो कहा था, उससे अर्जुन के मन में क्षोभ निर्माण हुआ, क्रोध निर्माण हुआ और इस क्रोध का ही बाद में रौद्र रस में निर्माण रूपांतरण हो जाता है। वे अपना सब कुछ चारित्र्यशील भूल करके अपने दोनों हाथ वो मलने लगे हैं। अब उन्होंने प्रतिज्ञा की कि संसार देखें, विश्व देखे कि अब हमारे हाथों से शत्रु मर जाएँगे, मृत पड़ेंगे। इस प्रकार घोषणा करते हुए उठ खड़े हुए, जैसे गीता को सुन करके। इस प्रकार से यहाँ रौद्र रस का उदाहरण है। अगला है छठा भयानक रस। विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से उद्भुत भय नामक स्थायी भाव को ही भयानक रस कहते हैं। इसका स्थायी भाव भय है। आश्रय जिसके मन में भय उत्पन्न हो, आलंबन विभाव हिंस्र स्वभाव वाले पशु और उग्र आचरण वाले लोग, उद्दीपन विभाव विकृत और उग्र ध्वनि, भयावह चेष्टाएँ, निर्जनता, भयानक अंधकार आदि। अनुभाव हाथ पैर कांपना, आँखें फाड़ना, रोंगटे खड़े होना, विवर्णता, कंठावरोध, कंठ रुक जाना बोलते बोलते, चीखना, चिल्लाना, भागना हाँ, डिगडिगाना आदि। संचारी भावों में शंका, मोह, दैन्य, आवेग, चिंता, त्रास, चपलता, मरण, जुगुप्सा आदि का समावेश होता है। अब यहाँ देखिए स्वनिष्ठ भयानक रस और परनिष्ठ भयानक रस के हम उदाहरण देखेंगे। स्वनिष्ठ भयानक रस का उदाहरण है, कर्तव्य अपना इस समय होता न मुझको ज्ञात है, कुरुराज चिंताग्रस्त मेरे जल रहे सब गात हैं, अतएव मुझको अभय देकर आप रक्षित कीजिए, या पार्थ प्रण करने विफल अन्यत्र जाने दीजिए। अब ये जो पंक्तियाँ हैं वे राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित एक खंड काव्य से ली गई हैं, जिसमें अभिमन्यु के वध के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार व्यक्ति को ही को मारने का प्रया प्रतिज्ञा अर्जुन करते हैं, तो किस प्रकार से वह जयद्रथ डर जाता है, इसका यहाँ उदाहरण प्रस्तुत किया है। यह स्वनिष्ठ है, खुद डर गया है। अब उसी प्रकार परनिष्ठ मतलब दूसरों के भयानक रस का भी उदाहरण यहाँ है। एक और अजगर ही लखी, एक और मृगराय, विकल बटोही बीच में परियो मूर्छा खाए। अद्भुत रस ये सातवां रस है। विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के सहयोग से उद्भुत विस्मय नामक स्थायी भाव को अद्भुत रस कहते हैं। स्थायी भाव विस्मय आश्रय, जिसमें विस्मय उत्पन्न हो वह व्यक्ति। आलंबन विभाव आश्चर्यजनक व्यक्ति, वस्तु, घटना, दृश्य आदि। उद्दीपन विभाव आलंबन की महिमा और उसकी विचित्रता आदि। अनुभाव रोमांच होना, स्तंभित होना, टकटकी लगाकर देखना, वाह वाह करना, ताली बजाना, प्रसन्न हो जाना, आँसू निकल आना आदि। संचारी भाव है कंपन, स्वेद स्तंभ आदि। इसका उदाहरण देखिए। अब इसका उदाहरण यशोदा एक बार देखते हैं कि कृष्ण मिट्टी खा रहा है, बालक कृष्ण, तो उसके मुख को वो मुख में कितनी मिट्टी है वो देखना चाहती है, तो देखती क्या है देखिए। देख यशोदा शिशु के मुख में सकल विश्व की माया, क्षण भर कोई वह बनी अचेतन, हिल न सकी कोमल काया। यह खड़ी बोली का उदाहरण है और ब्रजभाषा का उदाहरण यहाँ आपके सम्मुख है। देख रावा मात ही निज अद्भुत रूप अखंड, रोम रोम प्रति लगे कोटि कोटि ब्रह्मांड। यानी यशोदा जब श्री कृष्ण के मुख को खोलती है तो उसके मुख में सारा विश्व देखती है और क्षण भर को वह अचेत बन जाती है, वो बिल्कुल हिल डुल नहीं सकती। यह खड़ी बोली का उदाहरण है और ब्रजभाषा के उदाहरण में हम देखते हैं कि माता को अपना निज अद्भुत रूप जो अखंड है वो श्री कृष्ण ने दिखाया और जैसे रोम रोम में उसे लगता है कि श्री कृष्ण के प्रत्येक रोम रोम में करोड़ों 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 ब्रह्मांड समाये हुए हैं। आठवां रस है बीभत्स रस। विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग संयोग से उद्भुत जुगुप्सा नामक स्थायी भाव को विभत्स रस कहते हैं। स्थायी भाव जुगुप्सा अथवा घृणा, आश्रय जिसमें जुगुप्सा घृणा उत्पन्न हो वह व्यक्ति, आलंबन विभाव रक्त, मांस, अस्थि, फोड़, पन, घृणित वस्तुएँ आदि, उद्दीपन विभाव दुर्गंध आदि, अनुभाव मुख बिगाड़ना, थूकना, आँख, नाक बंद कर लेना आदि। संचारी भाव में मोह, मूर्छा, आवेग, मरण, व्याधि आदि। विभत्स रस का उदाहरण है विष्ठा पूय रुधिर कचहाड़ा बर भई कबहु उपल बहु छाड़ा। विष्ठा मतलब मल, पूय, पू, रुधिर, कच, है, हाड़, हाड़ा मतलब अस्थियों का पंजर, ये सब देख करके ये विभत्स रस का उदाहरण आपके सम्मुख है। उसी प्रकार देखिए एक और उदाहरण है। सिर पर बैठ्यो काग आंख दोवु खात निकारत, खींचत जीभ ही स्यार अति आनंद उर्धारत। गिद्ध जांघ कह खोदि खोदि के मांस उचारत, श्वान अंगुरिन काटी काटी के खात निकारत। देखिए यहाँ एक प्रेत का वर्णन है, मरे हुए व्यक्ति के मुर्दे का वर्णन है कि उस मुर्दे के सिर पर एक कौवा बैठा है और जो अपनी चोंच से उसकी दोनों आंखें निकाल कर खा रहा है, उसकी जीभ को सियार खींच रहा है और उसे उसमें आनंद आनंद मिल रहा है। गिद्ध उस मुर्दे की जांघ को खोद खोद करके मांस निकालते हुए खा रहा है और कुत्ते उसके पैरों की और हाथों की उंगलियों को काट काट करके खा रहे हैं। ये उदाहरण हमने देखा। अब इसके उपरांत नव्य रस की ओर बढ़ते हैं। शांत रस। विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के सहयोग से उद्भूत शम अथवा निर्वेद नामक स्थायी भाव को शांत रस कहते हैं। इसमें स्थायी भाव है शम अथवा निर्वेद। इसका आश्रय जिसमें निर्वेद उत्पन्न हो, शांति उत्पन्न हो वह व्यक्ति। आलंबन विभाव, सत्संगति, पवित्र स्थान, आश्रम, तीर्थ, मृतक लोग आदि।
उद्दीपन विभाव, उपदेश, कथा, कीर्तन, पवित्र वातावरण आदि। अनुभाव, रोमांच, पश्चाताप आदि। संचारी भाव, हर्ष, स्मृति, निर्वेद आदि। शांत रस का उदाहरण है, मन रे कागद का पुतला, लागे बूंद विनसी जाय छिन में, गर्व करे क्यों इतना। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण रस है। और कहा जाता है कि महाभारत शांत रस का महाकाव्य है। इसका अर्थ यहाँ दिया गया है कि हे मन, ये शरीर क्या है? एक कागज का पुतला है, मतलब क्षणभंगुर है। लागे बूंद बिनसी जाए, जिस प्रकार से कागज पर पानी की बूंदें छिड़की जाएँ तो वो उसमें घुल मिल जाता है, घुल जाता है, उसी प्रकार से शरीर है। इसलिए इस शरीर पर कभी भी गर्व मत कीजिए। दसवां है वात्सल्य रस। विभाव, अनुभाव तथा संचारी भावों के संयोग से उद्भुत संतान स्नेह नामक स्थायी भाव को वात्सल्य रस कहते हैं। स्थायी भाव संतान स्नेह अथवा मैटरनल इंस्टिंक्ट, आश्रय जिसमें संतान स्नेह उत्पन्न हो वह व्यक्ति जैसे माता पिता, गुरु आदि। आलंबन विभाव संतान शिशु बाल लीला। उद्दीपन विभाव बालक का लोटपोट होना, घुटनों पर चलना, मुस्कुराना आदि। अनुभाव मुख प्रसन्न होना, चूमना, बलैया लेना, सिर पर हाथ फेरना, चुंबन, स्पर्श, मुग्ध होकर देखना, मीठी मीठी बातें करना, खिलना, खिलाना, पिलाना, लालन पालन, पुलकित होना, गदगद होना, रोना आदि। संचारी भाव गर्व, हर्ष, मोह, स्मृति, विषाद आदि। वात्सल्य रस के भी दो भेद होते हैं, संयोग वात्सल्य और वियोग वात्सल्य। संयोग वात्सल्य का उदाहरण यहाँ है, हम आपके सम्मुख देखने का प्रयास कर रहे हैं। तुलसीदास जी ने जो रामचंद्र को लेकर के, उनके बचपन को लेकर के रचना की है, वह है <clears throat> ठुमक चलत <clears throat> Ramchandra बाजत पैंजनिया, किलकी किलकी उठत धाय गिरत भूमि लटपटाय। धाय मात गोद लेथ दशरथ की रणिया, अंचल रज अंग झरो विविध भांति सो दुलारी, तन मन धन वारी वारी कहत मृदु बचनिया। विद्रुम से अरुण अधर बोलत मुख मधुर मधुर, सुभग नासिका में चारु लटकत लटकनिया। सूरदास अति आनंद देख के हर पदारविंद। इस प्रकार से यहाँ संयोग वात्सल्य रस का उदाहरण आपके सम्मुख प्रस्तुत है, जिसमें बालक रामचंद्र पैरों में पैंजनिया पहन करके ठुमकत जा रहे हैं। इस प्रकार का यहाँ वर्णन है।
इसी प्रकार वियोग वात्सल्य का भी उदाहरण यहाँ दिया जा सकता है। सूरदास की यशोदा यशोदा जब श्री कृष्ण को देवकी की ओर ले जाते हैं तो वह देवकी को ये संदेश भेजती है। यह वियोग वात्सल्य का अत्यंत महत्वपूर्ण उदाहरण है। संदेशो देवकी सो कहियो, हो तो धाय तिहारे सुत की माया करत ही रहियो। जदपि टेव तुम जानते उनकी तौ मोही कही आवे, प्रात होत मेरे लाड लड़े ते माखन रोटी भावे। तेल उबटनी अरु तातो जल देखे तात ताही देखी बगी जाते। जोई जोई मांगत सोई सोई देती क्रम क्रम करत की नहाते। सूर पथिक सुनि मोहे रैनी दिन बढ़्यो रहत उर सोच। मेरो अलक लड़े तो मोहन भय खय करत संकोच। इस प्रकार देखिए, इसका अर्थ इस प्रकार है कि देवकी को ये मेरा संदेशा सुनाओ, ऐसा यशोदा कह रही है। मैं तुम्हारे सुत की दाई माँ हूँ और मेरी तरह ही तुम उस पर प्रेम करो। यद्यपि मैं जानती हूँ कि तुम्हें सब कुछ पता है अपने बालक के बारे में, फिर भी मैं कुछ कहना चाहती हूँ। प्रातः काल होते ही मेरे श्री कृष्ण को रोटी और माखन अच्छा लगता है, उसे खाना वो देते रहे। जैसे स्नान के समय तेल उबटन और गर्म जल देख करके वो भाग जा भाग जाता है, किसी प्रकार जो जो उसे मांगती हूँ वो ला, लाकर देने पर वह थोड़ा थोड़ा करके धीरे धीरे करके नहाता है। सूरदास कहते हैं कि पथिक सुनी मोही रैनी दिन बढ़ियो रहत उर सोच। पथिकों से मैं श्री कृष्ण के बारे में समाचार सुनती हूँ तो बीच में मेरी मेरी सोच बढ़ती जाती है, उसके बारे में चिंता बढ़ती जाती है। इसलिए मेरे अपने इस मोहन को के लिए मैं संकोच करते हुए ये संदेश सुना रही हूँ। इस प्रकार से यहाँ यशोदा देवकी को संदेश दे रही है। अंतिम ग्यारहवा रस है भक्ति रस। विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से, सहयोग से उद्भुत भगवत प्रेम अथवा उपासना नामक स्थायी भाव ही भक्ति रस कहलाता है। स्थायी भाव भगवत प्रेम अथवा उपासना, आश्रय जिसमें भगवत प्रेम उत्पन्न हो वह व्यक्ति। आलंबन विभाव, ईश्वर लीला, गुरु सानिध्य, संन्यासी आदि। उद्दीपन विभाव, कीर्तन, भजन, सत्संग, मंदिर, नामस्मरण आदि। अनुभाव, शरणागत होना, समर्पित होना, शरीर को ढीला छोड़ देना, देवमूर्ति को एकटक देखना आदि। संचारी भाव, निर्वेद, मति, स्मृति, हर्ष, स्तंभ, वितर्क आदि।
भक्ति रस का उदाहरण हमने ये मीराबाई का एक पद आपके सम्मुख इस रूप में प्रस्तुत किया है। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, वस्त अमोलिक, वस्तु अमोलिक दे मेरे सतगुरु, कृपा कर अपनायो, जन्म जन्म की पूंजी पाई, जग में सभी खोवायो, खर्चे न लूट खूटे, चोर न लूटे, दिन दिन बढ़त सवायो, सत की नाव खेवटिया सतगुरु भव सागर तर आयो, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, हरखि हरखि जस गायो। इसका अर्थ इस प्रकार है कि मैंने तो राम नाम का रत्न पाया है, धन पाया हुआ है, क्योंकि मेरे गुरु ने, यानी ऐसा, ऐसी कहानी कही जाती है कि मीरा जब बच्ची थी, छोटी थी, तब उनके गुरु ने उन्हें श्री कृष्ण की एक मूर्ति ला कर दी थी और वह अम, अमोल ऐसी, अमूल्य ऐसी वस्तु है जो गुरु ने कृपा करके दी है, जो मैंने अपनाई है। ये जन्म जन्म की पूंजी मैंने पाई हुई है, बहुत बड़ी पूंजी, बहुत बड़ा धन मैंने पाया है। जग में सब कुछ खो जाता है, परंतु ये पूंजी कभी खो नहीं पाती, क्योंकि ये कभी खर्च नहीं होती, न कहीं कम होती है, न कोई चोर लूट सकता है, बल्कि ये भक्ति की जो संपत्ति है, राम नाम की जो संपत्ति है, कृष्ण नाम की जो संपत्ति है, वो दिन बन दिन दिन सवा गुना बढ़ती जाती है। सत की नाव, यानी ये जो सत्य की नौका है और इसको नौका चलाने वाले हमारे सतगुरु हैं, इनकी मदद से हम इस भवसागर को तर जाते हैं। और मीरा आगे कह रहे हैं कि मीरा के प्रभु गिरधर नागर हरक हर को जैसे गए, हरक हरक मतलब हर्षित होकर के वो श्री कृष्ण के अर्थात गिरधर नागर के गुण यश गा रही है। इस प्रकार से आज हमने ग्यारह रस आपके सम्मुख प्रस्तुत किए। सभी इस वीडियो को देखने वाले सभी मित्रों और छात्रों का हार्दिक धन्यवाद। यदि आप इसी प्रकार के और भी वीडियो चाहते हैं तो कृपया करके हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, पसंद कीजिए। कोई अगर परिवर्तन चाहते हैं तो उसमें आप टिप्पणी कर सकते हैं और हमारे वीडियो को आप अधिक से अधिक लोगों तक अग्रेषित कीजिए। और यह कभी मत भूलना कि इस प्रकार के अगर वीडियो आपको देखने हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको क्या करना है, बेल आइकॉन दबाना है और सब्सक्रिप्शन लेना है, सदस्य बनना है और इसी माध्यम से आप अलग-अलग नोटिफिकेशन प्राप्त करते रहेंगे हमारे नए वीडियोज़ के। आप सभी का फिर से धन्यवाद। जय हिंदी, जय नागरी।